जय श्री कृष्णा, राधे राधे, कार्तिक भगवान की जय। आइए जानें Kartik maas, तारा भोजन और पूरे मास में किस तरह के व्रत होते हैं। जाने पूरे Kartik maas में तारा भोजन का विधान। Kartik maas का पुराणों में उल्लेख है, जिसमें ब्रह्मा जी बताते हैं, Kartik maas के समान कोई मास नहीं, सतयुग के समान कोई युग नहीं, वेदों के समान कोई शास्त्र नहीं, गंगा जी के समान कोई दूसरा तीर्थ नहीं, साथ ही अन्नदान के बराबर कोई दान नहीं। Kartik maas में भगवान राधा कृष्ण, पीपल पथवारी, तुलसी, आंवले, केले की पूजा करनी चाहिए। साथ ही रोज पांच पत्थर रखकर पथवारी पूजा, कीर्तन, कथा, कहानियां भी सुननी चाहिए। जैसे राई दामोदर की कहानी, लपसी तपसी की, गंगा जमुना की और अन्य कहानियां भी हैं। और दीप दान करना चाहिए। साथ ही रोज Kartik mahttam में सुनना चाहिए। कार्तिक माह में तारा भोजन करने का विधान होता है। पूरे दिन भर व्रती निराहार रहकर रात्रि में तारों को अर्घ देकर भोजन करते हैं, इसीलिए इसे तारा भोजन के नाम से जाना जाता है। Kartik maas के अंतिम दिन व्रत का उद्यापन भी किया जाता है। कार्तिक माह में पूरे मास अपनी इच्छा और शक्ति के अनुसार व्रत का विधान होता है। पूरे मास व्रत के अलग अलग विधान बताए गए हैं। जो भी मनुष्य को उत्तम लगता है और पूरे माह पालन करने के योग्य लगता है, वह उस नियम के अनुसार ही व्रत रखता है। व्रत के उद्यापन में अपनी श्रद्धा अनुसार ब्राह्मण को दक्षिणा देने के साथ ही किसी ब्राह्मणी, सास या किसी बुजुर्ग महिला को साड़ी और सामर्थ्य अनुसार दक्षिणा देने का विधान होता है।
नारायण तारायण। कार्तिक प्रारंभ होने के पहले दिन तारों को अर्घ देकर भोजन करें। कार्तिक के दूसरे दिन दोपहर को भोजन करें। तीसरे दिन निराहार व्रत रखें। इस तरह से पूरे Kartik maas इस क्रम को पूरा करें। व्रत उद्यापन में चांदी का तारा या तैंतीस पेड़े ब्राह्मण को दान करें। ये व्रत नारायण तारायण व्रत कहलाता है। तारा भोजन कैसे करें? Kartik maas में रोज दिन भर निराहार रहकर तारा देखने के बाद अर्घ देकर व्रत खोला जाता है। ये व्रत ही तारा भोजन कहलाता है। बाद में ब्राह्मण को भोजन कराकर चांदी का तारा व तैतीस पेड़ा दान में देना चाहिए। छोटी साकली व्रत कैसे करते हैं? इस व्रत में दो दिन भोजन और एक दिन उपवास रखने का विधान होता है। इस क्रम को पूरे मास किया जाता है। उद्यापन के समय सोने या चांदी की साकली भगवान के मंदिर में चढ़ाकर ब्राह्मण को भोजन खिलाया जाता है। एकातर व्रत कैसे करते हैं? इस व्रत में एक दिन भोजन और एक दिन उपवास पूरे मास किया जाता है। अंत में ब्राह्मणों को भोजन खिलाया जाता है और दक्षिणा दी जाती है।
चंद्रायण व्रत कैसे करें? यह व्रत Kartik maas प्रारंभ की पूर्णिमा से कार्तिक की पूर्णिमा तक किया जाता है। इसमें पूर्णिमासी को उपवास, एकम को एक ग्रास, दूज को दो ग्रास, इस तरह से प्रतिदिन क्रम बढ़ाकर अमावस्या तक पंद्रह ग्रास खाने होते हैं। व्रत में आप हलवा बनाकर भी खा सकते हैं। वहीं अमावस्या के दूसरे दिन एक ग्रास कम करते हुए क्रम में इसे ग्रहण करना होता है। उद्यापन में हवन कराकर ब्राह्मण को जोड़े से भोजन खिलाया जाता है। तुलसी नारायण व्रत कैसे करें? इस व्रत को आंवला नवमी से एकादशी तक निराहार किया जाता है। इस व्रत में भगवान विष्णु के समक्ष अखंड ज्योति जलाने, ग्यारस के दिन तुलसी विवाह करने और बारस के दिन ब्राह्मण भोज कराया जाता है। अलूना पाव भर खाना कैसे करते हैं? कार्तिक में पूरे मास या पाँच दिन या तीन दिन तक बिना नमक का भोजन करना होता है। प्रसाद को भगवान को भोग लगाकर खाया जाता है। लड्डू में रुपए रखकर गुप्त दान करना चाहिए। छोटी पंच तीर्थिया व्रत कैसे करें? एकादशी से लेकर पूनम तक रोज भगवान का भजन कीर्तन करना और जितनी देर हो सके व्रत पालन करना चाहिए। पंच तीर्थिया व्रत किसे कहते हैं? एकादशी, द्वादशी, तेरस, चौदस और पूनम के दिन निराहार व्रत कर ब्राह्मण से हवन कराया जाता है। इसे पंच भीखम व्रत भी कहते हैं। मन और इच्छा शक्ति के अनुसार साधक व्रत का चयन करते हैं। पूरे मास व्रत के बाद उसका उद्यापन जरूर करना चाहिए। Kartik maas में आप चाहे जो भी व्रत का चयन करें, लेकिन उद्यापन करते समय जोड़े में ब्राह्मणों और ब्राह्मणियों को भोजन कराएं। वृद्ध महिला को साड़ी और सुहागन महिला को सुहाग की सामग्री जरूर दें।
बोलो विष्णु भगवान की जय, लक्ष्मी नारायण भगवान की जय, कार्तिक भगवान की जय। श्रीमन नारायण नारायण नारायण, लक्ष्मी नारायण नारायण नारायण। लक्ष्मी नारायण भगवान की जय, राई दामोदर की जय।